राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav के दूसरे नंबर की बेटी डॉक्टर rohini acharya इन दिनों खूब चर्चा का विषय बनी हुई है। लोग उनको लेकर के बहुत बातें कर रहे हैं, बहुत वाहवाही भी कर रहे हैं। आखिर पूरा माजरा क्या है, आखिर पूरी बात क्या है, वो हम बताएंगे। लोग सोशल मीडिया से लेकर के ट्विटर, फेसबुक और आपस में क्यों वाहवाही दे रहे हैं और कह रहे हैं कि बहुत अच्छा बेटी है lalu prasad yadav की, बहुत बहुत बधाई दे रही है। दरअसल पूरा मामला बताने से पहले आपको बता दें कि lalu prasad yadav की दूसरे नंबर की बेटी है डॉक्टर rohini acharya और वो पति के साथ सिंगापुर में रहती हैं, साथ में वो डॉक्टर भी हैं और lalu prasad yadav के बेहद करीब मानी जाती हैं और पिता से डॉक्टर rohini acharya बहुत प्यार करती हैं। ऐसे में जब भी lalu prasad yadav बीमार रहते हैं उनको लेकर के चिंता जाहिर करते रहती हैं, सोशल मीडिया पर हो या फिर उनसे बात करके हो। लालू, आ, परिवार में लालू की जो सात बेटियां हैं, सातों बेटी में से सबसे ज़्यादा प्यार डॉक्टर rohini acharya करती हैं, वो सोशल मीडिया पर दिख जाता है लोगों को, जिसके कारण देखिए अब lalu prasad yadav का किडनी ट्रांसप्लांट होना है। lalu prasad yadav कई गंभीर बीमारियों से जूझ रहे हैं। ऐसे में जो बात सामने आ रही है कि डॉक्टर rohini acharya ही वो शख्स हैं जो राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav को किडनी देंगी और ये बात अब फाइनल हो गया है कि डॉक्टर rohini acharya lalu prasad yadav को किडनी देंगी। अभी देखिए उनका इलाज सिंगापुर में चल रहा है। सिंगापुर गए थे बीते दिनों और जांच करा करके फिर वापस लौटे हैं। वापस होने के बाद अब जल्दी से डॉक्टरों ने कहा है कि lalu prasad yadav का किडनी ट्रांसप्लांट कराया जाए। और सिंगापुर जब राजद सुप्रीमो गए थे पूरा परिवार के साथ, तो वहां पर लालू के किडनी के साथ साथ जो डोनेट करने वाले लोग हैं उनका भी जांच किया गया था और साथ में उनके परिवार, उनकी जो बेटी है डॉक्टर rohini acharya, उनका भी किडनी का जांच किया गया था। डॉक्टर ने ये पाया था कि डॉक्टर rohini acharya ट्रांसप्लांट करने के लिए, किडनी देने के लिए सही आदमी है, वो किडनी दे सकती हैं। तब से देखिए rohini acharya जिद पर अड़ गई हैं कि वो अपने पिता lalu prasad yadav को किडनी वही देंगे। हालांकि देखिए राजद सुप्रीमो इसको लेकर के तैयार नहीं हो रहे हैं कि वो किडनी देगी, क्योंकि उनका परिवार है। आ, देखिए सिंगापुर में तमाम लोग रहते हैं उनके साथ और ऐसे में राजद सुप्रीमो नहीं चाहते वो किडनी दे, लेकिन वो जिद पर अड़ गई हैं। वो चाहती हैं कि राजद सुप्रीमो अपने पिता को वही किडनी दे। और इसको लेकर के देखिए बातें जो सामने आ रही है, उन्होंने लिखा भी है कई बार बोला भी है, मैं डेस्टिनी का बच्चा हूं और पापा को अपनी किडनी देते हुए बहुत गर्व महसूस कर रही हूं। वे सिंगापुर में रहती हैं और लालू प्रसाद का किडनी ट्रांसप्लांट सिंगापुर के वर्ल्ड लेवल के सेंटर फॉर किडनी डिजीज में होने वाला है। राजद अध्यक्ष lalu yadav की बेटी rohini acharya ने कहा, हाँ मैं खुश नसीब हूँ कि पापा लालू की बेटी हूँ, उन्हें अपनी किडनी देते हुए बहुत गर्व महसूस कर रही हूँ। उसने तो अपना ब्लड भी मैच करा लिया है। लालू और रोहिणी दोनों एक ही ब्लड ग्रुप है, ए बी पॉजिटिव। सिंगापुर और रोहिणी का ब्लड अब लालू से मैच हुआ तो वह अब अड़ गई हैं कि पापा को किडनी तो मैं ही दूंगी। ऐसे में देखिए अब तमाम जो जांच हैं वो और होनी है। उसके बाद इसी महीने राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav singapore जाएंगे और किडनी ट्रांसप्लांट उनका होना है। अभी उनका जांच जो है भारत में चल रहा है, दिल्ली एम्स में। पिछले महीने से जुड़े तमाम जो जांच की गई, कुछ जांच रह गई है क्योंकि 25 अक्टूबर तक lalu prasad को देश से बाहर रहने की अनुमति कोर्ट से मिली थी, इसलिए इंडिया में कुछ जरूरी जांच कराने के बाद राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav singapore जाएंगे। इसी महीने lalu prasad singapore जाएंगे। rohini acharya खुद एक डॉक्टर हैं, इसीलिए वे किडनी की बीमारी को और किडनी ट्रांसप्लांट को अच्छी तरीके से समझते हैं। आपको बता दें कि lalu prasad yadav के सात बेटियों में से सबसे ज्यादा राजनीति में एक्टिव दूसरे नंबर की बेटी बात करें हम rohini acharya की, वो रहती हैं। हालांकि जो सबसे बड़ी बेटी है वो राज्यसभा सांसद हैं, राजनीति करती आई हैं, लेकिन वो जिस तरीके से सोशल मीडिया पर rohini acharya एक्टिव रहती हैं उतना एक्टिव मीसा भारती को नहीं देखा गया है। ऐसे में आपको बता दें कि lalu prasad yadav की सात बेटियां हैं। जो सबसे बड़ी बेटी है मीसा भारती, वे lalu prasad की सबसे बड़ी बेटी हैं, डॉक्टर हैं। lalu prasad ने उन्हें पूरी दूसरी बार राज्यसभा भिजवाया है। और साथ ही साथ बता दें आपको कि मीसा भारती की शादी शैलेश से हुई है, वे सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। और दूसरे नंबर की बेटी जो है रोहिणी यादव, वे lalu yadav की दूसरी बेटी है और सिंगापुर अपने परिवार के साथ रहते हैं। वो ये भी डॉक्टर बेटियां हैं, अपना नाम rohini acharya भी लिखती हैं। लालू परिवार में सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पर कोई एक्टिव रहता है तो यही हैं, यही lalu prasad yadav को किडनी दे सकती हैं। रोहिणी की शादी 2022 में हुई थी, औरंगाबाद में ससुराल है। पति शमशेर सिंह कंप्यूटर इंजीनियर हैं। रोहिणी के तीन बच्चे हैं। रोहिणी ने एमबीबीएस जमशेदपुर के महात्मा गांधी इंस्टीट्यूट से की है। और बात करें तीसरे नंबर की बेटी चंदा यादव, जो तीसरे नंबर की बेटी हैं, उनके पति पायलट हैं, विक्रम यादव से शादी हुई है। चौथे नंबर की बेटी हैं रागिनी यादव, वो भी देखिए राहुल समाजवादी पार्टी में हैं। राहुल यादव की पढ़ाई स्विट्जरलैंड से हुई है और राहुल से शादी हुई है। ऐसे में पांचवें नंबर की बेटी हेमा यादव है और छठा नंबर की बेटी अनुष्का राव है और सातवें नंबर की जो बेटी है राजलक्ष्मी है। और देखिए मुलायम सिंह यादव के पोते तेज प्रताप सिंह से हुई है, वे मैनपुरी से सांसद रह चुके हैं। राजलक्ष्मी के नोएडा फिल्म एमिटी यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है। ऐसे में देखिए अब ये तय हो गया है कि राजद सुप्रीमो यानी कि अपने पिता lalu prasad yadav को यही बेटी किडनी देने वाली हैं रोहिणी।